हाँ जी, तो हम बात कर रहे थे कि ये जो ना कैसे ये वीड जो ना है वो ये वीड्स जो होती हैं ना वो प्लांट के साथ कम्पीट करती हैं अपने नेचुरल रिसोर्सेज कॉमन रिसोर्सेज के लिए। आपको पता है कि वीड्स को भी वही चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं, प्लांट्स को भी वही चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं, दोनों एक ही चीज़ के लिए क्या कर रहे थे, कम्पीट कर रहे होते हैं। तो वीड जो है ना इस कंपटीशन में जीत जाता है, क्यों? क्योंकि इसके पास वो एबिलिटी, नेचुरल एबिलिटी ज़्यादा होती हैं, ठीक है। अगर नहीं भी हो तो भी दोनों की जो रिक्वायरमेंट है क्योंकि वो सेम है, तो इसलिए अब जो चीज़ हंड्रेड परसेंट क्रॉप को मिलनी थी वो फिफ्टी परसेंट में मिल रही है, ठीक है, क्योंकि आधी वो आपके जो वीड्स हैं वो यूटिलाइज़ कर रहे हैं। इसकी वजह से इसकी क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों पे फ़र्क पड़ता है। दूसरी इसकी चीज़ है हायर कल्टीवेशन कॉस्ट, यानी आप क्या करते हैं कि आप जब इसको कल्टीवेट कर रहे होते हैं तो आपको मशीनरी चाहिए, मैन पावर चाहिए, फ्यूल चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपने वीड को कंट्रोल करना है। आपने जो कोई बंदा आपको हायर करना पड़ेगा कि वो जो वीड्स है वो आपकी टाइम टाइम टू टाइम उसको रिमूव करे आपकी क्रॉप में से, या आप कोई मशीनरी यूज़ करेंगे, ठीक है। तीसरी चीज़ जो आपके पास है वो है सीड जो क्वालिटी होती है वो रिड्यूस हो जाती है। सीड क्वालिटी कैसे रिड्यूस होगी, वही पहली वाली बात कि ये जो है ना आपके जो नेचुरल आपके जो सीड्स हैं उसके साथ कम्पीट करेंगे, उसकी जो न्यूट्रिशन है उसको ले लेंगे। अगर आधी न्यूट्रिशन वो ले रहे हैं, इसकी वजह से जो आपकी सीड की क्वालिटी है वो रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। इसके लिए फिर आपने क्या करना है कि आपने स्पेशल टाइप ऑफ सीड या यूज़ करने हैं, ठीक है। उनकी अगर जो स्पेशल टाइप सीड यूज़ करेंगे या जो आप ग्रेन्स हैं उनकी क्लीनिंग करेंगे, इसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट लगेगी। उसके अलावा जो फूड की क्वालिटी है, ठीक है, वो जो है ना वो लॉस हो जाती है। क्यों? क्योंकि या तो उसका कलर अच्छा नहीं आता या वो फ्लेवर अच्छा नहीं आता। वो क्यों नहीं अच्छा आ रहा होता? सेम बात की वो जो मिन जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो आपका जो वीड है वो उसके साथ यूटिलाइज़ कर रहा होता है। इसमें आपके पास जो आपकी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, वो ज़्यादातर आ जाती हैं, डेयरी प्रोडक्ट्स, ठीक। तीसरी आपके पास है जो डायरेक्ट इंजरीज जो आपके मैन को हो रही हैं या लाइव स्टॉक को, वो किसी भी इंटरनल या एक्सटर्नल पॉइजनिंग की वजह से, मैकेनिकल इंजरीज या पोलिनोसिस, ठीक है, ये आ, सारी चीज़ें कैसे आ जाती है। देखें आपके जो वीड्स हैं, ठीक है, हो सकता है कि उसमें कोई इस तरह की पॉइजनिंग हो जाए जो जो आपका अगर लाइफ स्टॉक है या आपकी जो इंजरी जो मैन है वो इसको यूटिलाइज़ करेगा तो क्या होगा कि उससे जो है ना उस इनको भी इफ़ेक्ट होगा। या फिर जो इसमें जो आपके कांटेदार वीड्स आते हैं, ठीक है, वो भी क्या कर सकते हैं, इंजरीज कॉज कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो वीड्स हैं ना वो वाटर वेज जहाँ से उनको पानी मिलना होता है प्लांट्स को, ठीक है, ये उसको भी स्टॉप कर देते हैं। मतलब उनके जो वाटर वेज हैं जहाँ से उनको पानी मिलना होता है, ये क्योंकि रास्ते में ग्रो कर जाते हैं तो उस तरह प्लांट्स को अपने के पानी नहीं मिल पाता। इसके अलावा जो है ना ये क्योंकि एक ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं कि जहाँ पे मॉस्किटोज़ की ब्रीडिंग हो सकती है, यानी ये मॉस्किटोज़ ग्रो कर सकती हैं, ठीक है। और आपको पता है कि जो आपके क्या कहते हैं मॉस्किटोज़ होते हैं, ये सिर्फ फिर जो आपके प्लांट्स को तो इतना ऐसा नुकसान नहीं देते, बल्कि ये क्या करते हैं आपकी जो ह्यूमन या एनिमल लाइफ है उनको बहुत ज़्यादा उनके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित होते हैं, ठीक है। उसके अलावा ये जो रिक्रिएशनल जो आपकी एक्टिविटीज़ होते हैं उसको रियून कर देते हैं और एवोपरेशन के प्रोसीजर रिजर्वायर्स से वो ज़्यादा इंक्रीज़ कर देते हैं, ठीक है। और ये जो आपके ड्रिंकिंग वाटर है उसका फ्लेवर और कलर भी चेंज करते हैं अगर उसमें अगर ये ग्रो कर जाएँ आपके वीड्स तो। वीड्स जो हैं आपके पेस्ट और या प्लांट पैथोजन का अल्टरनेट है। मतलब मैंने पहले ही बात की थी कि जितने भी आपके जो जो आपके पैथोजन्स हैं जो आपके प्लांट्स को डिस्ट्रॉय कर रहे होते हैं उसमें वीड्स का भी नाम आता है, ठीक है। तो ये पेस्ट और पैथोजन के अल्टरनेटली काम कर रहे होते हैं, मतलब जो काम पेस्ट ने करना होता है ये भी ऑलमोस्ट वैसे ही काम कर रहे हैं। अब इनको बायोलॉजिकली कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? प्लांट फीडिंग ऑर्गेनिज्म या आ, ऐसी जो डिजीज डिजीज़ है जो कि रिड्यूस करती हैं पॉपुलेशन प्लांट की, ठीक है। इन ये आहिस्ता आहिस्ता जो है ना जो वीट का स्टेटस है उसको इंक्रीज़, उसमें जो वीट का स्टेटस है सबसे ज़्यादा ऊपर वाले लेवल पे है, ठीक है। आपको पता है प्लांट फीडिंग ऑर्गेनिज्म पेस्ट है, ठीक है, या ऐसी चीज़ें जो कि डिजीज़ कॉज करती है प्लांट पॉपुलेशन को, यानी इनको ख़त्म करती हैं। इसमें जो वीड्स का स्टेटस अब कैसे, क्योंकि ज़्यादा अमाउंट में इसको नुकसान करता है, ज़्यादा क्या कहते हैं हमारी जो चीज़ों का उसको, बेशक आपकी क्रॉप ग्रो कर रही है लेकिन उसकी क्वालिटी ख़राब है, तब भी आपको पता है अगर किसी बंदे का इकोनॉमिकल जो सेटअप है वो ही प्लांट्स पे है, तो क्योंकि अगर उसकी प्लांट्स अब जो उसकी क्रॉप आ गई है, उसका फ्रूट आ गया, वो बिकेगा ही नहीं तो क्या होगा, उसको ऑटोमेटिकली लॉस ही होगा, ठीक है। तो इस तरह इसको हम क्या करते हैं, हमने सबसे पहला जो हमारा ऑब्जेक्टिव होता है कि हमने रिड्यूस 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 करना है, जो वीड्स की स्पीशीज़ है उसको ख़त्म करना है, ठीक है, अपने जो क्रॉप एरिया में। उसके अलावा जो आपकी वर्स्ट वीड होती हैं, ठीक है, यूएस में, वो कहता है कि ये फॉरेन ओरिजिन से आई हैं ज़्यादातर, मतलब आपके बाहर मुल्क की जो एरियाज़ हैं आई हैं। अब जो आपके जो इसका एग्रेसिव कहते हैं कि जिसका एग्रेसिवनेस है, यानी इसका जो एग्रेसिवनेस मतलब बुरा बिहेवियर, एग्रेसिव से गुस्से की टर्म में लिया जाता है, लेकिन यूएस में कहते हैं इसका जो सबसे बुरा इफेक्ट है वो इस वजह से नहीं है कि जो मतलब आपकी जो बाकी फाइटोपैथोजेंस हैं, यानी जो आपके प्लांट के ऊपर जो एक्ट करने वाले एनिमीज़ हैं, वो वहाँ पे एबसेंट हैं। तो वो कह रहा है कि इस वजह से इसका जो है ना आ, मतलब एग्रेसिव बिहेवियर देखा गया यूएस में। मतलब अब ज़ाहिर बात है एक जगह पे पेस्ट भी एक्ट कर रहा है वीड भी एक्ट कर रहा है सारी चीज़ें एक्ट कर रही हैं तो वो जो इफ़ेक्ट होता है वो मिनिमाइज़ हो जाता है सबके बीच में। यानी हम कहते हैं कि ये चीज़ भी है ये चीज़ भी है ये चीज़ भी है। अब क्योंकि यूएस में वो चीज़ कम है तो वो कहते हैं कि सबसे ज़्यादा एग्रेसिव बिहेवियर देखा गया है इसका यूएस में ठीक है। अगर एक और चीज़ के अग्रेसिव एलियन वीड का वर्ड जो यूज़ किया गया इसका मतलब ये है क्योंकि वो नुकसान दे रहा है, ठीक है। तो कह रहा है कि जो एलियन वीड है इसका एग्रेसिव बिहेवियर किसी भी अगर न्यू उसमें देखा जाए तो ये किस वजह से होता है कि उसके लिए जो क्लाइमेट कंडीशंस होती है ना वो बहुत ज़्यादा फेवरेबल होती हैं, यानी वो उसको ग्रो करने में हेल्प कर रही होती हैं। तो आप और वो उसको वो आज़ादाना आपके जो प्लांट है उसके साथ कम्पीट कर रही होती हैं। तो वो कहते हैं कि ऐसी आप चूज़ करें, ऐसा एरिया चूज़ करें जहाँ पे जिसका जो एरिया है वो आपके वीट के लिए फेवरेबल ना हो, तो इस तरह भी आप बायोलॉजिकली कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब हम अपनी जो फ़ी क्रॉप है उसको बचा सकते हैं। लास्ट में हम बात करेंगे जो हो स्पेसिफिक पैथोजेनिक फाइटोफेजस जो इंसेक्ट्स हैं, ठीक है, जो आपके प्लांट्स के ऊपर जो आपके एक्ट करते हैं और उनको खाते हैं, ठीक है, उसको इंट्रोड्यूस कराने से पहले आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आप जो अपनी एलियन वीड है, ठीक है, जो आपकी वीड जो आपकी क्रॉप को ख़राब कर रही है, उसको आप क्या करें, उसको रिड्यूस कर दें, पहले उसको काफ़ी कम कर लें, उसके बाद आप उसके ऊपर कोई भी जो नेचुरल एनिमी है उसको यूज़ करें। कुछ कंसिडरेशंस दी गई थी कि आप इरेडिकेट कर दें यानी रिमूव कर दें जो आपकी वीड है जो कि लाइव स्टॉक के लिए आपकी टॉक्सिक हो सकती है। यानी आपको पता है कि आपकी जो लाइव स्टॉक है वो आपके प्लांट्स के ऊपर फीड कर रही होती है। आपने नोटिस किया होगा अक्सर खेतों में ऐसे ही हमने जो भैंस बकरियाँ वगैरह छोड़ी होती हैं, ठीक है, और वो ख़ुद ही यूज़ कर रहे होते हैं। तो वो कहते हैं कि आप ख़ुद ही इस ऐसी वीड्स को इरेडिकेट कर दें क्योंकि उनको तो नहीं ना पता कि ये चीज़ मेरे लिए नुकसानदेह, इसको मैं खाऊंगा तो क्या होगा। टॉक्सिक मतलब वो लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है, तो आप उसको पहले ही रिमूव कर दें। आप जो बायोलॉजिकल कंट्रोल यूज़ करते हैं वो सिलेक्टिव यूज़ करें, ठीक है, जिसका एम हो सिर्फ आपकी स्पेसिफिक चीज़ को ख़त्म करना, ना कि वो आपकी बाकी की क्रॉप पे जो ना अफेक्ट करे या कुछ भी। अब एक और चीज़ ये कि जो बायोलॉजिकल कंट्रोल है वो आप यूज़ करते हैं, ये थोड़ा सा स्लो मेथड है। ये तकरीबन वो कह रहा है कि जब इसका स्टार्ट हो या इस प्रोजेक्ट का मतलब जब इनिशिएशन होती है और फिर इसकी इंपॉर्टेंस हमें पता चलती है नेचुरल एनिमी की, सारे प्रोसेस में तकरीबन वो कहता है पाँच साल लग जाते हैं कि जब आप नेचुरल एनिमी को इंट्रोड्यूस कराते हैं और फिर उसके ऊपर कंट्रोल हासिल कर लेते हैं। तो ये थोड़ी सी ना स्लो प्रोसेस है, ठीक है, मतलब पाँच साल इसमें लग सकते हैं। उसके अलावा कुछ जो रिस्क होते हैं जो कि आपके प्लांट फीडिंग जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके साथ जो है ना लिंक्ड कर रहे होते हैं। रिस्क फैक्टर वो क्या हो सकते हैं? कि वो आपके जो प्लांट्स हैं उसको ख़त्म कर रहा है, उसकी क्वालिटी रिड्यूस कर रहा है, कम्प्लीटली आपकी जो क्रॉप है उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। ये कुछ रिस्क फैक्टर हैं जो किसी भी आपके जो प्लांट फीडिंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनके साथ लिंक कर रहा होता है। अब जो बायोलॉजिकल कंट्रोल्स है वीस्ट के वीड्स के लिए, ठीक है, कि जितने भी यूज़ किए गए हैं तो ऑलमोस्ट देखा गया कि वो फेल हैं, क्योंकि आपका जो वीड है वो बहुत लार्ज नंबर एरिया कवर करता है, थोड़ी अमाउंट में नहीं है, बहुत ज़्यादा आपके जो रेंज है लैंड उसको कवर किया हुआ है। अब एक और चीज़ इसमें जो आ जाती है कि जो आपके वीड्स हैं, ठीक है, उसको कवर कुछ जो है ना केमिकल ट्रीटमेंट्स भी किए गए हैं। तो वो कहते हैं कि आपने नोटिस किया होगा कि we chemical जो इसके ऊपर स्प्रेड किए जाते हैं उसका नुकसान भी आपकी क्रॉप को किसी ना किसी हद तक होता है। तो इसमें इतनी ज़्यादा जो साइंटिस्ट हैं उनको इतनी ज़्यादा क्या कहते हैं आपके उन्हें कामयाबी नहीं हुई इसको कंट्रोल करने में, ठीक है। उसके अलावा जो बायोलॉजिकल कंट्रोल जो एजेंट्स हैं वो लिमिटेड नहीं होते किसी भी एरिया तक, या यानी कि अगर आप केमिकल ले रहे हैं, कल्चर ट्रीटमेंट्स ले रहे हैं, ठीक है, ऑर्गेनिजम्स को डिस्पर्स कर रहे हैं किसी भी एरिया में, वो वहाँ तक जो ना बाउंड नहीं रहते, वो जहाँ जहाँ तक जाएंगे वहाँ वहाँ तक वहाँ तक, मतलब अगर फॉर एग्जांपल आपने केमिकल थ्रो आपने केमिकल्स उसके ऊपर स्प्रे किया, फिर आपने वाटर दे दिया, अब वो केमिकल जो है ना वाटर के साथ जहाँ जहाँ तक जाएगा, ठीक है।